Hello student, welcome to my channel. Student, अगर आपने भी SSC STENOGRAPHER का फॉर्म फिल किया है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, because आज की इस वीडियो के थ्रू मैं बात करने वाली हूँ SSC STENO का एग्ज़ाम जो है वो कब तक हो सकता है। तो इससे रिलेटेड सारी इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाली हूँ। सो आप मेरे चैनल पे कंटिन्यूस बने रहिए। सो स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता होगा कि अभी जो इस टाइम करंट टाइम पे एसएससी जो है वो सीएचएसएल का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवा रही है और सीएचएसएल का एग्ज़ाम जो है वो 27 अप्रैल को फिनिश हो जाएगा, यानी 27, यानी 27 अप्रैल को एसएससी सीएचएसएल का एग्ज़ाम जो है वो ऑल कंप्लीट हो जाएगा, सभी बच्चों का एग्ज़ाम हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। एंड स्टूडेंट, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, because वहाँ पर भी SSC, railway and new vacancies से रिलेटेड छोटी से बड़ी सारी information time to time update मैं प्रोवाइड करवाती रहती हूँ। सो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी सीएचएसएल का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जा रहा है और कोरोना की इतनी कंडीशन क्रिटिकल होने के बावजूद अभी तक इसका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन नहीं करवाया गया है। तो अगर इसके अकॉर्डिंग कंपेयर करें तो अभी भी आपका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जा रहा है, पोस्टपोन नहीं हुआ है। इसका मतलब ये है कि आपका एग्ज़ाम जो है जब सीएचएसएल का एग्ज़ाम फिनिश हो जाएगा तब उसके बाद भी कोई ना कोई एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट कराया जाएगा, अगर इससे ज़्यादा कंडीशन और ज़्यादा क्रिटिकल नहीं हुई तो। वैसे तो इतनी ज़्यादा कंडीशन क्रिटिकल है, ऐसी कंडीशन में एग्ज़ाम करवाना जो है काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है, बट अभी भी एसएससी का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जा रहा है सीएचएसएल का। तो इस तो अगर इससे कंपेयर करें तो अभी भी आपका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा और क्या कहते हैं कि अभी तक पोस्टपोन नहीं हुआ है और आगे भी कोई भी एग्ज़ाम जो है अगर इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग कंपेयर करें तो पोस्टपोन नहीं होगा। तो जैसा कि अभी एसएससी सीएचएसएल का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जा रहा है और इसका एग्ज़ाम जो है वो 27 अप्रैल तक एंड हो जाएगा, यानी सभी बच्चों का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। एंड उसके बाद हो सकता है कि 29 अप्रैल से एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा, अगर ऐसी ही नॉर्मल माहौल रहा तो, अगर इससे ज़्यादा कंडीशन क्रिटिकल नहीं हुई, एसएससी पे ज़्यादा प्रेशर नहीं आया तो, नहीं तो फिर इसका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। वैसे तो कंडीशन इतनी ज़्यादा क्रिटिकल है, ऐसी कंडीशन में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है, बट अभी भी इसका एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो अगर हम बात करें SSC STENO का एग्ज़ाम जो है वो कब तक हो सकता है, तो जैसा कि अभी 27 को सीएचएसएल का एग्ज़ाम जो है वो एंड होने वाला है एंड इसके बाद जो है वो 29 से सीजीएल का एग्ज़ाम जो है यानी एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जा सकता है। एंड इसके बाद सेवन जून तक एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। अगर हम SSC STENO की बात करें तो वैसे तो 29 मार्च को इसका एग्ज़ाम जो है वो शेड्यूल था, बट एग्ज़ाम के दो तीन दिन पहले इसका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया था। इसी रीज़न की वजह से इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया गया था। तो अब फाइनली जो है अब इसका एग्ज़ाम जब कंडक्ट करवाया जाएगा तो अभी सीजीएल के बाद इसका एग्ज़ाम जो है यानी कि 29 को एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करवाया जाएगा एंड उसके बाद जो है सेवन जून तक एसएससी सीजीएल का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा, यानी 29 टू सेवन जून तक इसका यानी सीजीएल का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। एंड उसके बाद यानी एग्ज़ाम के दो तीन दिन बाद SSC STENO के बारे में भी कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आ सकती है। वैसे तो अभी तक एसएससी ने इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड करवाई है, बट जैसे ही इसके बारे में कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको इस चैनल पे इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले प्रोवाइड करवा दी जाएगी। वैसे तो कोई भी एग्ज़ाम होता है तो एसएससी वन मंथ पहले इसके बारे में इन्फॉर्म कर देती है, बट जैसे ही इसके बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको इस चैनल पे इसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सो स्टूडेंट, अभी तो आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यूअस रखिए और आप अपनी प्रिपरेशन पे कंसंट्रेट होके पढ़ाई कीजिए, ताकि जब भी आपका एग्ज़ाम हो स्टेनो का तब आप अच्छे से अपना एग्ज़ाम जो है वो क्लियर कर सके और इस बार का अटैम्प्ट आपका लास्ट हो और इसके बाद जो है आपका सिलेक्शन हो जाए। I wish कि आपका इस बार सिलेक्शन हो जाए सभी बच्चों का। तो स्टूडेंट, I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। So student, thank you.